आज हमरा टॉपिक है चोहान राजबन्स जिसमें हम पढ़ने वाले हैं अजमेर के चोहान इन्हीं अजमेर के चोहानों को सांबर के चोहान कहते हैं, साकमबरी के चोहान कहते हैं और सपाल दक्ष के चोहान भी कहते हैं तो इन है इन उपनामों से भी जाना जाता है और वो क्यों जाना जाता है देखिए सबसे पहले तो जब हमने लास्ट वीडियो में देखा था गुर्जर प्रतिहार शाशक तो वहां मैंने आपको बताया था कि राजपूतों की उत्पत्ति जो है वह है अग्णी कुंड से हु जो है वो साबित हुए थे चीक है तो ये पूरे राजिस्थान में ही फैले थे अजमेर में भी थे नाडोल के चोहान भी कहलाए जालोर में भी चोहान थे सवाई माधोपूर में भी चोहान थे चीक है तो इस तरीके से हम चोहानों को जो है वो अलग लग शित्र में देखत सांबर के चोहन इन्हें इसलिए कहा गया क्योंकि सांबर जील जो खारे पानी की जील है वहां आसपास ये लोग रहे थे और साकंबरी के चोहन साकंबरी इनकी कुल देवी थी इसलिए ने साकंबरी के चोहन कहा गया और सपाल दक्ष के चोहन इसलिए कहा गया क्योंकि सपाल गाओं का समू ठीक है और सांबर जील के आसपास के शेतर में सपाल लक्ष शेतर है जिसकी राजधानी इन्हों ने अही छत्रपुर नागोर को बनाई थी ठीक है ये भी कह सकते हैं कि ये जांगल देश के रहने वाले थे जांगल देश वही जिसमें बिकानेर आ जाता है लक्षित मेंसूस नहीं कर रहे थे तो यहां से चलकर जो है ते और अजवेर शेहर बसाने वाले अजेराज राज है जो है अजमेर को ही अपनी राजधानी बना लेते हैं जो की पहले क्या थी अहीचत्रपूर थी ठीक है पर सुरक्षित महसूस करते हैं ठीक है और वही अजे मुरु दुर्ग जो है वो बाद में तारागड के नाम से भी प्रशिद होता है तो उसके बाद देखिए जो विक्रे राज फोर्थ आएंगे जिने वीसल देव कहा जाता था तो यह जो हैं सबसे सक्तिशाली शाशक होंगे अन्त में प्रत्वी राज चोहां त्रतियां आएंगे जिनके दो युद्ध होंगे बहुत बड़े 1191 का और 1192 का मोहमद गौरी के साथ ठीक है तो वो स्टोरी जो है वो हम आगे चलके पढ़ेंगे फिर उनका जो प्रत्वी राज चोहां जो है उनका बेटा जो है वो यहां से भाग कर रड थंबोर जाएगा और रड थंबोर में 94 की नीव रखेगा अब हम पढ़ते हैं चोहां की उत्पत्ति कैसे हुई तो मैंने आप लोगों को लास्ट वीडियो में ये चीज़ बताई थी कि चोहां की उत्पत्ति जो है अगनी कुंड मत के अनुसार प्रतिवी राज रासों में चंद वरदाई कहते हैं कि आबू में गुरु वसिस्ट के अगनी कुंड से उत्पन हुए चारवंस प्रतिहार, परमार, चालुके और चोहां जिसमें चोहां जो थे वो सबसे अंत में उत्पन हुए जो कि सबसे सक्तिशाली हुए और इस मत का स मर्थन करते हैं महुनोत नैंसी और सूरे मल मिश्रण, महुनोत नैंसी कौन है मारवाड के जस्वन सींग के दरवारी कवी और सूरे मल मिश्रण के वंस भास करके जो रचनाकार है वो ये कहते हैं कि जो चंद वरदाई है वो बिलकुल सही कहते हैं कि ये जो चार वंस की उत और इसमित ने। इनका कहना था कि चोहान जो हैं वो विदेसी थे, ये बाहर से आये थे। ठीके अब तीनों के नाम ही विदेसी हैं तो याद रह जाएगा कि विदेसी मत किस ने दिया, कर्णल जैमस्टॉड, कुरुक और इसमित ने। कर्णल जैमस्टॉड की बुक का नाम याद रखिएगा पक्षमी भारत की यात्रा। चोहान सूरेवंसी थे, ये कहने वाले हैं नयन्चन सूरी जिन्होंने हमीर महाकाववे में कहा और जोद राज ने हमीर रासों में कहा कि चोहान जो हैं वो सूरेवंसी हैं। बेदला सिलालेक और डॉक्टर गौरी संकर ओज ये भी कहते हैं कि चोहान सूरेवंसी हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने हर पॉइंट जो हैं यहाँ पर डाल दिया है ताकि आप लोग जो हैं इधर उदर ना भटकें आपको प्रॉपर तरीके से नोर्स मिल सकें। और कुछ बच्चे साइंस के हैं जिनको इतिहास जो है यहाँ पर इंक्लूर कर दी है और यहाँ पर जो भी चीज लिखी हुई है सभी authentic book से हैं ठीकें चोहान जो थे वो चंदरवंसी थे यह कहने वाले हैं हासी का सिलालेक जो की हर्याना का है और चंदरावती का अचलेशर मंदिर का लेक जो सिरोही का है इसमें चोहान को कहा गय है कि चोहान जो थे वो चंदरवंसी थे तो कोई कहता है सूरेवंसी थे कोई कहता है चंदरवंसी थे और आगे चलकर ब्रहमण वंसी मत जो है कि चोहान वचसर इसी के वंसस थे इसका समर्थन करने वाले हैं बिजोलिया सिलालेक इसका समर्थन किया बिजोलिया सिलालेक ने की नीव वासुदेव चौहान ने 551 इस्वी में रखी थी और सांपर जील के निर्माता जो है वो वासुदेव चौहान को ही माना जाता है ठीक है इस विजोलिया सिलाले के अनुसार गोपिनास सर्मा और पंडित दस्रा सर्मा ये दौनों भी कहते हैं कि चौहान जो थे वो व दिया था तो आपको यहां पर सभी नाम जो है वो याद करने होंगे या सूरेवंसी मत किस ने दिया चंद्रवंसी मत किस ने दिया इसी तरीके से आपके एक्जाम में कुश्चन पूछे जाते हैं उसके बाद देखिए कि प्रत्वी राज विजय जो की जयानक का है इसमें क्या थे दरवारी विद्वान थे तो इन्होंने चोहानों के बारे में बढ़ा चड़ा कर लिखा था तो चोहानों की जानकरी जो है वह हमें यहां पर भी मिलती है सांबर जील के आसपास का शेत्र जो है वह सपाल दक्ष के शेत्र के नाम से जाना जाता था यह मैंने आपक यहां से भाग आता है तो यह यहां के रहने वाले थी तो यह इनका क्या था स्टार्टिंग का था, यह यहाँ पर आकर बसे थे, लेकिन जो वास्तविक संस्तापक माने जाते हैं, जो आदी पूरस माने जाते हैं, चोहानों के, वो हैं वासुदेव चोहान, तो यह हमें भीजोलिया सिलालेग, यहाँ से पता लगता है, कि जो वासुदेव चोहान है इन्होंने चोहान वंस की नीव रखी थी इसलिए इन्हें आदी पूरुस माना जाता है चोहानों के निर्माता कहा जाता है और इन्हें सामबर जील के निर्माता कहा जाता है ये भी हमें विजोलिय सिलालेक से पता लगता है जो किसके द्वारा गुड भद्र के द्वारा लिखा गया है सामबर में इन्होंने साकंबरी माता का मंदिर बनवाया जो कि चोहानों की कुल देवी कही जाती है और कुल देवता कौन थे हर्शनाथ जी ठीक है तो कुल देवी साकंबरी माता के मंदिर का निमान कराने वाले हैं वासुदेव चोहान और कुल देवता यहां के हैं हर्शनात जी तो देखिए अब यह याद कैसे करोगे कि वासुदेव चोहान ने 551 इस्वी में चोहानों की निव रखी थी थोड़ी सी याद रखना है आपको थोड़ा सा ये ट्रिक कि चोहानों के लिए वासुदेव श्री पत्ति जो है वह वासुदेव चोहान से मानी जाती है ठीकिए? कब से 551 इस्वी से उसके बाद देखिए गुवग परथम देखिए वासुदेव चोहान जो है वो अब भी सामन्त थे किसके गुर्जर प्रतिहारों के लेकिन ये गुवक प्रत्थम जो है ये चोहानों को मुक्त कराएंगे गुर्जर प्रतिहारों से ठीक है तो सक्तिशाली शाशक हुए वासुदेव चोहान के बाद। कनोज के शाशक भोज राज से अपनी बहन कलावती का ये विवहा करवाते हैं। उसके बाद है चंदन राज तौमन नरेश रुद्र को इन्होंने पराजित किया और देखिए इंट्रेस्टिंग बात की इनकी जो पतनी थी रुद्राणी जिनको आत्म प्रभावी कहते हैं। ये योगिक क्रिया में निपुड थी और इनका काम था हर रोज हजार दीपक जो है पुसकर यानि अजमेर में जो महादेव हैं उनके सामने दीपक जलाना। ठीक है? तो ये योगिक क्रिया करती थी, इसमें निपुड थी, तो ये हर रोज हजार दीपक जलाया करती थी। इक में महराज कहा गया क्योंकि ये भी सकतिशाली शाशक हुए हैं जिन्होंने क्या कि प्रतिहारों को हरा कर अपनी सकती का परिछे दिया था ठीके इसके बाद जो है वह विग्रे राज जो है वह हर बार आता है विग्र राज सेकिंड 956 इसवी आरंब में चोहान में सबसे प्रतापी राजा हर्शनात अब लेक में विग्र राज सेकिंड को सबसे प्रतापी राजा बताया गया है आरंब के इन्होंने आशापूरा देवी के मंदिर का निर्मान करवाया तो हमने वासुदेव चोहान के बारे में पढ़ा कि उन्होंने सबसे पहले साकमबरी माता का मंदिर बनवाया Next गुवक प्रथम के बारे में पढ़ा, उन्होंने हर्ष नात्ट जी का मंदिर जो है वह बनवाया था, कहां पर बनवाया था, सीकर में बनवाया था. ठीके और उसी प्रकार आशापूरा देवी के मंदिर का निर्मान कराने वाले हैं विग्रे राज सेकिंड विग्रे राज सेकिंड ने गुजरात के चालुक के शाशक मूल राज को परास्त कर भनोच विजय की गुजरात को विजय किया विग्रे राज सेकिंड ने गुजरात थर्ड, जयानक का प्रत्वी राज विजय, इसमें गोविन थर्ड को बैरी घट, बैरी यानि की दुस्मन, बैरी घट कहा गया है, तो बैरी घट का अर्थ होता है सत्रू संगहारक, ठीक है, एक्जाम में ये अभी तक का फेवरेट कुश्चन है, जो पूछा गया है गोविन में बढ़ने से रोका था, वागपती राज सेकंड, मेवाड के अंबा प्रशाद को युद में मारा था, नेक्स्ट है प्रत्वी राज प्रथम, तो देखिए प्रत्वी राज प्रथम अलग हैं, और उसके बाद आएंगे प्रत्वी राज थर्ड, जिने हम प्रत्वी रा तारक महाराजा धिराज परमीश्वर की उपादी धारण की तो प्रत्वी राज प्रथम जो हैं यह भी कुछ कम नहीं थे इन्होंने भी देखिये 700 चालुक्यों को मारा था और जो की भ्रामनों को लूटने आये थे और उपादी धारण की इन्होंने परमभट तारक और महार राजा धिराज परमेश्वर की अज्यराज प्रथम 1105 से 1133 चोहानों का सामराज्य निर्मान काल तो मैंने आपको बताया था कि यह अज्यराज जो प्रत्थम हैं यही अजमेर शहर बसाएंगे अज्यमेर को अपनी राजधानी बनाएंगे जो की अब तक अही छत्रपूर चोहानों का सामराज्य निर्मा्टकाल, मालवा के परमारों को हरा कर वा सामराज्य विस्तार हेतू, अजमीर सहर बसाया था 1113 में अजमेर को इन्होंने अपनी राजधानी बनाया बीटली पहाडी पर अजमेर में एक दुर्ग बनवाया जिससे अजे मेरू दुर्ग कहा जाता है और यही अजे मेरू दुर्ग जो है वो बात में इसका नाम बदल कर रखा गया तारागड ठीक है? क्यों रखा गया? वो अभी हम देखेंगे इस दुर्ग को गड़ बीटली बन वाया था अब देखिए अजे मेरूदुर्ग जो है इसका नाम तारागड क्यों रखा मेवार के प्रत्वी राज शशोदिया उड़ना राजकुमार जल्यने कहते हैं इनकी पत्नी का नाम था तारा इनकी नजर इस अजे मेरू दुर्ग पर पड़ी प्रत्वी राश शोधिया ने क्या किया इसकी मरम्मत करवाई और इसका नाम बदलकर अजे मेरू दुर्ग से बदलकर अपनी पतनी तारा के नाम पर तारागड रख दिया ठीक है तो आपको पता लगा कि ये तारागड नाम पे आपको हिध्यान देना है अजे राज ने श्री अजे देव या अजे प्रिये द्रम के चांदी और तांबे के सिक्के चलाए और इस पर अपनी पत्नी सोमल देवी या सोमल वती का नाम अंकित करवाया था नेक्स्ट है अरणोराज जिन्हें आना जी भी कहते हैं 1133 से 1155 तक का इनका साशनकाल है इन्होंने चालुक के शाशक जैसिंग सिद्राज की पुत्री कांचन देवी से विवाह किया था और देव बोध और धर्म गोस को इन्होंने सम्मानित किया था ठीके अब एक्जाम में क 狂श फिर्गुल हटके आते हैं तुछ चिक है कि ये कोई नहीं पुछेगा कि अरणोराज का उपनाम क्या था आ जी था वो क्या पूछ लेंगे कि अर्नोराज के समय कौन से दो विद्वान आये थे जिन्हें अर्नोराज ने सम्मानित किया था तो ये आपको कहीं भी नहीं मिलेगा ये आपको अथेंटिक बुक से ही मिलेगा तो देववोद और धर्मगोस इन दोनों नामों को याद रखना है इन्हें सम्मानित किया था इनको क्या था जिल में नहने का बहुत शौक था पूजा करने का बहुत शौक था इसी वज़े से इन्हों ने क्या किया अजमेर में आना जिल बनवाई अपने नाम से पुसकर में बरहा मंदिर का निर्मान भी करवाया और इसी आनाजील के किनारे जहांगीर ने सुभास पार्क बनवाया जिसे दौलत पाक कहते हैं सहाजा ने भी इसी के किनारे बारादरी चतरी बनवाई थी तो जहांगीर ने बनवाया सुभास पार्क और सहाजा ने बारादरी चतरी बनवाई अब confusion यहां पर क्या रहता है कि अभी तो आपको यह समझ में आ गया कि जहांगीर ने सुभास पार्क और सहाजा ने बारादरी बनवाई थी तो इन में से एक नाम जो है वो आप याद रख लीजिएगा अपने आप दूशरा याद हो जाएगा जैसे कि सहाजाने जो है वो 12 तरह की दरियां जो है वो बनवाई ठीक है ये लाइन आप याद रख लोगे तो जो बच जाएगा वो आपको याद रहा जाएगा कि जहांगीर ने सुभास पार्क बनवाया था अर्णो राज को गुजरात के चालुक के शाशक कुमार पाल ने हराया था जिसका वर्णन चिंता मणी मेरु दुगाचार्य का और प्रबंद कोस राजशेकर का इसमें मिलता है कि अर्णो राज को किस ने हराया कुमार पाल ने हराया था और अंतिम समय देखिए अर्णो राज के पुत्र जगदेव ने अर्णो राज की हत्या की थी इसी वज़े से जगदेव को चोहानवंस का पित्र हन्ता कहा जाता है तो इनके पुत्र जो जगदेव थे इन्होंने ही इसकी हत्या कर दी थी तो अर्णो राज का समय जो है वह समाफ्त होता है नेक्स्ट जो है वो हम पढ़ेंगे विग्रे राज फोर्थ जिन्हें वीसल देवी कहा जाता है और कोई भी एक्जाम नहीं होता है ऐसा जहां पर आपके विग्रे राज चतुर्थ या प्रत्वीरा चोहान से संबंदित प्रस्ण ना आए जहां पर आपके चोहन वंस पूठा जाता है वहां पर आपके हर बार विग्रराज चतुर्द और प्रत्वीराज थर्ड इनमें से एक कुश्यन तो आता ही है तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम यहां से पढ़ेंगे थैंक यू